अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Aaisha's cake delight. आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। अब यहाँ पर हम cake टिन को ग्रीस कर लेंगे। टू एंड हाफ कप प्रीमिक्स लिया है। यहाँ पर मैंने उसी कप से लगभग
वन कप.
पानी को लिया है। पानी को हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा ऐड करते जाएंगे। इस तरह से कट एंड फोल्ड मेथड से हम प्रीमिक्स और पानी को मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैं तेल को ऐड कर दूँगी। तेल हमेशा अनफ्लेवर लेना होता है। यहाँ पर मैंने तीन टेबलस्पून ऑयल को ऐड किया है। यहाँ पर मैंने इस तरह से इसे ऑयल के साथ मिक्स कर लिया है। अब हम इससे बीटर से भी बीट कर लेंगे, पर वो प्रोसेस मैंने यहाँ पर नहीं बताई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीटर से बीट करने की वजह से हमारा बैटर कितना फ्लफ़ी हो चुका है और इसका cake भी अच्छे से फूलकर आता है। ये मेरी सबसे पहली वीडियो मैंने बना ली थी, पर तब मुझे एडिटिंग वगैरह नहीं आती थी। मेरी बेटी ही ये सब करती थी, तो मुझे इन चीज़ों का भी नॉलेज नहीं था कि किस तरह से हमें कौन-कौन से पार्ट्स को लेना होगा। मैंने अपनी मोबाइल गैलरी सर्च की, तब मुझे इस वीडियो के भी पार्ट्स मिले, तो मैंने उसका भी आज आपके लिए एक वीडियो बना ही लिया। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मुझे तो कैमरा भी सेट करना नहीं आया था। मैंने यहाँ पर सेल्फी कैमरे को ऑन किया था। पर एक बात है, जब भी हम कुछ ठान लेते हैं तो ज़रूर कर देते हैं। इस वीडियो को तो मैं डिलीट भी कर सकती थी, पर यही बताना था कि हम लेडीज़ कुछ भी कर सकते हैं। हमारे लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं होता। हम जब ठान ले तो हम किसी भी चीज़ को कर लेते हैं। आप यहाँ पर cake स्पॉन्ज को इस तरह से नाइफ से मार्क कर ले और इसे इस तरह से थ्रेड इसके अंदर इंसर्ट कर कर इस तरह से क्रिस क्रॉस खींचे। इक्वल लेयर्स करने का ये इजी और सिंपल तरीका है। लेयर करने के बाद हम इसे सोक करेंगे। सोक करने के लिए मैंने हमेशा मैं chocolate cake के लिए गनाश को ही वाटर में ऐड करती हूँ, जिसका टेस्ट, जिसकी वजह से टेस्ट बहुत अमेजिंग लगता है। cake को अच्छी तरह से हमें, cake स्पंज को अच्छी तरह से हमें सोक करना चाहिए। सोक करने की वजह से क्रीम के अंदर का मॉइस्चर cake स्पंज अब्जॉर्ब कर लेता है और क्रीम ड्राई हो सकती है। इस तरह से हमने चॉकलेट क्रीम को फर्स्ट लेयर पर लगाकर थोड़ा सा गनाश और चोको चिप्स को भी ऐड कर लिया है। सेकेंड लेयर को रखकर भी हम फिर से उसी तरह से इसे सोक कर लेंगे और क्रीम अप्लाई कर कर इस पर भी गनाश और चोको चिप्स को लगा देंगे। थर्ड लेयर को रखकर भी हम सेम प्रोसेस कर लेंगे। यहाँ पर हमें, यहाँ पर हमें गनाश और चोको चिप्स नहीं लगाए, लगाने हैं। और इस तरह से क्रम कोट करके मैंने इसे 20 से 30 मिनट तक फ्रिज में सेट करने के लिए रख दिया था। अब मैं यहाँ पर 20 मिनट के बाद इस पर फाइनल फिनिशिंग कर रही हूँ। इस cake को भी मैंने overloaded cake बनाया था, जो कि कस्टमर को बहुत पसंद आया था, पर आज तक मेरा कोई भी वीडियो अभी तक वायरल नहीं हुआ है।
पर मैं कोशिश करते रहती हूँ कि कभी ना कभी तो कोई वीडियो वायरल हो ही जाएगा, क्योंकि मेहनत करने से ही हमें सफलता हासिल होती है। मेरे पहले पहले इन केक्स के photo Prajakta kitchen dot com इस यूट्यूब चैनल पर प्राजक्ता जी ने बताए थे। तब तो वो यहाँ पर हमारे रत्नागिरी में ही लांजा तालुका में रहते थे। अब वो पूना में शिफ्ट हो गए हैं। हम उनके बहुत बड़े फैंस भी हैं। मुझे जब भी किसी cake में दिक्कत आती है, मैं उन्हें कॉल कर लेती हूँ, वो हमेशा रिप्लाई देते हैं। अगर कभी हमारा फ़ोन रिसीव भी नहीं किया तो वो खुद पर्सनली हमें कॉल करके हमारे केक्स के बारे में हमारे डाउट्स क्लियर करते हैं। उसी तरह मैं भी कोशिश करना चाहती हूँ कि मैं किसी का कोई भी डाउट क्लियर कर सकूँ, कि किसी को हेल्प कर सकूँ, इसीलिए मैं वीडियोस को बनाती हूँ। प्राजक्ता किचन से मुझे हमेशा मोटिवेशन ही मिला है। इस cake को मैंने overloaded cake बनाया है,
जिस पर मैंने किटकैट, डेयरी मिल्क और कैंडी मैन की chocolates, chocolate stick, shots, Cadbury के शॉर्ट्स
और इसी तरह से कुछ चोको चिप्स को भी लगाकर मैंने इस cake को डेकोरेट किया था। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर कर भी ज़रूर बताएं। आपकी एक लाइक भी हमारे इतनी मेहनत को सक्सेसफुल कर देती है। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।